हेलो my friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और चलिए शुरू करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई स्पोर्ट्स। चलिए ये हमारा वेबसाइट खुल गया है। इसके बाद हमें देखना होगा। ओके, थोड़ा सा ये हमने सेट कर लिया। ओ नो, ये ये सेट कर लिया। इसके बाद चलिए हम इसको यदि नाइट मोड में हो सकता है तो नाइट मोड में करते हैं, मगर यहाँ कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है जिससे हम नाइट मोड में कर सकें। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू पे जाते हैं या फिर होम पर जाइए, AEW में जाते हैं। इस बार AEW debut krne wale डब्ल्यू दिग्गज एज के पहले इस मुकाबले का हुआ ऐलान। ओके, <clears throat> यहाँ पर हम फर्स्ट जो है मुकाबले के बारे में बात करेंगे। एज का फर्स्ट मुकाबला fix हो गया है। एज डब्ल्यू दिग्गज एज ने हाल ही में AEW me Debut किया है और वो डब्ल्यू रसल ड्रीम 2023 के मेन इवेंट मैच के बाद आए थे। एज अब AEW में अपने असली <clears throat> नाम एडम कॉपलैंड के साथ नजर आएंगे। डब्ल्यू हॉल ऑफ फेमर के ऑल एलिट रेसलिंग में पहले मैच का ऐलान हो गया है। टोनी खान ने हाल ही में ऐलान करते करके बताया कि रेटेड आर सुपरस्टार का AEW में इन रिंग डेब्यू 10 अक्टूबर 2023 को डायनामाइट के एपिसोड में होगा। इसी बीच एडम कोपलैंड का सामना सिंगल्स मैच में 6 फुट 5 इंच के लूचासोरस से देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि डायनामाइट और कोलाइजन के अगले एपिसोड में भी नज़र आएंगे। ओके, एज ने अपने पुराने साथी क्रिश्चियन केज के खिलाफ होकर डेब्यू किया है और कई लोग ये देखकर चौंक गए होंगे। ओके, डब्ल्यू दिग्गज एज का रसल ड्रीम में डेब्यू किस तरह से हुआ, क्या हुआ? क्रिश्चियन एज और डार्बी एलन के बीच में मैच चल रहा था 2 आउट ऑफ 3 फॉल्स वाला, तो निक वैन के धोखे के कारण डार्बी एलन को क्रिश्चियन के खिलाफ हार मिली और केज और टी एन अपने T T N T title के रिटेन रखने में सफल हुआ। ओके, मैच के बाद क्रिश्चियन केज, निक वैन और लुचासोरस ने मिलकर एलिन पर हमला किया। रेसलिंग दिग्गज स्टिंग ने आकर डार्बी को बचाने की कोशिश की, लेकिन नाकामयाब रहे। क्रिश्चियन केज ने स्टिंग पर कॉन चेयर टो लगाने को मन बनाया और अचानक लाइट बंद हुई। इसके साथ एज के थीम सॉन्ग बजा और अपने असली नाम के साथ डेब्यू किया। ओके, ये तो रही बात इसकी और अगली न्यूज़ भी पढ़ते हैं हम और कुछ। जी हाँ, तीन बड़े खुलासे जो डब्ल्यू दिग्गज एज के AEW me Debut के बाद हुए हैं। ओके, ये क्या चीज़ है? डब्ल्यू दिग्गज एज के AEW में पहले मैच का खुलासा हुआ। ठीक है, एज फुल टाइमर के तौर पर नजर आएंगे। ओके, कई सुपरस्टार के खिलाफ लड़ने की इच्छा जताई। ओके, अब आ, ये कोई नहीं जो भविष्य में डब्ल्यू नहीं छोड़कर कौन सी पोस्ट डाली है इस बच्ची ने? डब्ल्यू छोड़कर डब्ल्यू में शामिल होने वाले फेमस सुपरस्टार ने शानदार पोस्ट डालकर खींचा फैंस का ध्यान। स्मैकडाउन से पहले दिए बड़े संकेत। जेड कारगिल। डब्ल्यू ने हाल ही में पूर्व W superstar AEW superstar Jade Cargill को अपने साथ जोड़ा है। जेड को लेकर इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा हाइप है। <clears throat> हर कोई देखना चाहता है कि जेड किस तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू में काम करती हैं। कारगिल ने AEW में अपनी ज़बरदस्त जीत की स्ट्रीक स्ट्रिक बनाई थी और अब उम्मीद की जा रही है डब्ल्यू डब्ल्यू में भी इस डोमिनेशन दिखाएंगी। जेड कारगिल ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें पोस्ट की। उन्होंने मिरर सेल्फी डाली है, वो यह काफ़ी अच्छे शेप में दिखाई दे रही है। इसी पोस्ट में अगर दूसरी फ़ोटोज़ देखें तो एक केक की फ़ोटो भी है, इस पर कॉन्ग्रेचुलेशंस लिखा हुआ है। इसे देखकर लग रहा है कि उन्होंने डब्ल्यू में अपनी नई शुरुआत होने पर केक काटा है और इस खास तस्वीर को डाला है। उन्होंने इस फोटो को कैप्शन में लिखा है।
केक वाली फ़ोटो तो हमें दिख नहीं रही। अच्छा और भी हैं फ़ोटोज़। वाह बाबा, क्या केक है। शानदार। अच्छा वो कुछ और था केक ही है। कॉन्ग्रेचुलेशंस बहुत सही। अच्छा लगा इसको देखकर। उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छा करेंगे डब्ल्यू ली के अंदर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then good bye जय हिंद, जय भारत।
हेलो my friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और चलिए शुरू करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई स्पोर्ट्स। चलिए ये हमारा वेबसाइट खुल गया है। इसके बाद हमें देखना होगा। ओके, थोड़ा सा ये हमने सेट कर लिया। ओ नो, ये ये सेट कर लिया। इसके बाद चलिए हम इसको यदि नाइट मोड में हो सकता है तो नाइट मोड में करते हैं, मगर यहाँ कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है जिससे हम नाइट मोड में कर सकें। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू पे जाते हैं या फिर होम पर जाइए, AEW में जाते हैं। इस बार AEW debut करने वाले डब्ल्यू दिग्गज एज के पहले इस मुकाबले का हुआ ऐलान। ओके, <clears throat> यहाँ पर हम फर्स्ट जो है मुकाबले के बारे में बात करेंगे। एज का फर्स्ट मुकाबला फिक्स हो गया है। एज डब्ल्यू दिग्गज एज ने हाल ही में AEW me Debut किया है और वो डब्ल्यू रसल ड्रीम 2023 के मेन इवेंट मैच के बाद आए थे। एज अब AEW में अपने असली <clears throat> नाम एडम कॉपलैंड के साथ नजर आएंगे। डब्ल्यू हॉल ऑफ फेमर के ऑल एलिट रेसलिंग में पहले मैच का ऐलान हो गया है। टोनी खान ने हाल ही में ऐलान करते करके बताया कि रेटेड आर सुपरस्टार का AEW में इन रिंग डेब्यू 10 अक्टूबर 2023 को डायनामाइट के एपिसोड में होगा। इसी बीच एडम कोपलैंड का सामना सिंगल्स मैच में 6 फुट 5 इंच के लूचासोरस से देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि डायनामाइट और कोलाइजन के अगले एपिसोड में भी नजर आएंगे। ओके, एज ने अपने पुराने साथी क्रिश्चियन केज के खिलाफ होकर डेब्यू किया है और कई लोग ये देखकर चौंक गए होंगे। ओके, डब्ल्यू दिग्गज एज का रसल ड्रीम में डेब्यू किस तरह से हुआ, क्या हुआ? क्रिश्चियन एज और डार्बी एलन के बीच में मैच चल रहा था two out of three falls वाला, तो निक वैन के धोखे के कारण डार्बी एलन को क्रिश्चियन के खिलाफ हार मिली और केज और टी एन अपने T T N T title के रिटेन रखने में सफल हुआ। ओके, मैच के बाद क्रिश्चियन केज, निक वैन और लुचासोरस ने मिलकर एलिन पर हमला किया। रेसलिंग दिग्गज स्टिंग ने आकर डार्बी को बचाने की कोशिश की, लेकिन नाकामयाब रहे। क्रिश्चियन केज ने स्टिंग पर कॉन चेयर टो लगाने को मन बनाया और अचानक लाइट बंद हुई। इसके साथ एज के थीम सॉन्ग बजा और अपने असली नाम के साथ डेब्यू किया। ओके, ये तो रही बात इसकी और अगली न्यूज़ भी पढ़ते हैं और कुछ। जी हाँ, तीन बड़े खुलासे जो डब्ल्यू दिग्गज एज के AEW me Debut के बाद हुए हैं। ओके, ये क्या चीज़ है? डब्ल्यू दिग्गज एज के AEW में पहले मैच का खुलासा हुआ। ठीक है, एज फुल टाइमर के तौर पर नजर आएंगे। ओके, कई सुपरस्टार के खिलाफ लड़ने की इच्छा जताई। ओके, अब आ, ये कोई नहीं जो भविष्य में डब्ल्यू नहीं छोड़कर कौन सी पोस्ट डाली है इस बच्ची ने? डब्ल्यू छोड़कर डब्ल्यू में शामिल होने वाले फेमस सुपरस्टार ने शानदार पोस्ट डालकर खींचा फैंस का ध्यान। स्मैकडाउन से पहले दिए बड़े संकेत। जेड कारगिल। डब्ल्यू ने हाल ही में पूर्व W superstar AEW superstar Jade Cargill को अपने साथ जोड़ा है। जेड को लेकर इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा हाइप है। <clears throat> हर कोई देखना चाहता है कि जेड किस तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू में काम करती हैं। कारगिल ने AEW में आ, अपनी ज़बरदस्त जीत की स्ट्रिक स्ट्रिक बनाई थी और अब उम्मीद की जा रही है डब्ल्यू में भी इस डोमिनेशन दिखाएंगी। जेड कारगिल ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें पोस्ट की। उन्होंने मिरर सेल्फी डाली है, वो यह काफ़ी अच्छे शेप में दिखाई दे रही है। इसी पोस्ट में अगर दूसरी फ़ोटोज़ देखें तो एक केक की फ़ोटो भी है, इस पर कॉन्ग्रेचुलेशंस लिखा हुआ है। इसे देखकर लग रहा है कि उन्होंने डब्ल्यू में अपनी नई शुरुआत होने पर केक काटा है और इस खास तस्वीर को डाला है। उन्होंने इस फोटो को कैप्शन में लिखा है। केक वाली फ़ोटो तो हमें दिख नहीं रही। अच्छा, और भी हैं फ़ोटोज़। वाह बाबा, क्या केक है, शानदार। अच्छा, वो कुछ और था, केक ही है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत सही, अच्छा लगा इसको देखकर। उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छा करेंगे डब्ल्यू के अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then good bye, जय हिंद, जय भारत।